तो दोस्तों हमें Alok Industries के शेयर में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। स्टॉक करीब डेढ़ रुपये तेज़ है, यानी दस परसेंट तेज़ है। एक दो दिन पहले भी दोस्तों हमें तेज़ी देखने को मिली थी, जब स्टॉक आपका, जैसा आप अपने चार्ट पे देख पा रहे होंगे, पंद्रह रुपये के आसपास काम कर रहा था, जब भी स्टॉक करीब करीब एक डेढ़ रुपये तेज़ था और आज फिर से हमें दस परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। तो दोस्तों बात करें स्टॉक में क्यों तेज़ी देखने को मिल रही है, तो ऐसा कोई Latest news तो नहीं आई है स्टॉक के बारे में। एक बार दोस्तों फंडामेंटल्स देखते हैं कि कंपनी के कैसे, और फिर जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ से क्या पॉसिबल लेवल्स होने वाले स्टॉक में। तो बात करें दोस्तों सबसे पहले मार्केट कैप की, तो कंपनी की मार्केट कैप 8,800 करोड़ रुपए की है, कोई छोटी मोटी मार्केट कैप नहीं है, अच्छी खासी बड़ी मार्केट कैप है कंपनी की। बुक वैल्यू कंपनी की माइनस में अभी भी, यानी कंपनी के जो रिजर्व्स हैं वो हमें माइनस में देखने को मिलेंगे। बात करें प्राइस टू सेल्स रेशियो की, तो वो इतना कोई ज़्यादा महंगा नहीं है, 1.27 के आसपास है, हम इसे ठीक ही मानेंगे। और दोस्तों बात करें कंपनी के सेल्स और प्रॉफिट्स के बारे में, तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्वार्टरली बेसिस पे दोस्तों मार्च जून में जहां कंपनी की सेल्स बिल्कुल ख़त्म हो गई है, उसके बाद से हमें थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट देखने को ज़रूर मिली है। कंपनी की सेल्स जो है बीच में 2100 करोड़ रुपए के आसपास पहुंच गई थी जब दोस्तों कोविड के आसपास, और दोस्तों अभी फ़िलहाल कहें तो 1500-1700 करोड़ रुपए के आसपास की कंपनी की हमेशा क्वार्टरली सेल्स आ रही है, जो कि एक अच्छी खासी सेल्स मानी जाएगी। बट बात करेंगे कि या क्या ये सेल्स जो है वो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो रही है या नहीं, तो फिलहाल दोस्तों कंपनी ऑपरेशनली इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है, इस सेल्स को प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं कर पा रही है। जैसा आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, जैसे जो लास्ट क्वार्टर का नतीजा था पंद्रह सौ बासठ करोड़ रुपए की कंपनी ने सेल्स दिखाई थी, तो उसके अगेंस्ट में दोस्तों 1631 करोड़ की कंपनी ने एक्सपेंसेस दिखा दी, यानी ऑपरेशनल लेवल्स पे कंपनी के एक्सपेंसेस अभी बहुत ज़्यादा है और इंटरेस्ट भी कंपनी को देना पड़ता है करीब 143 करोड़ रुपीस का डेप्रिसिएशन चार्ज करती है, जिसकी वजह से कंपनी का दोस्तों जो लॉस है वो 200 करोड़ रुपए प्लस आ रहा है फ़िलहाल। यानी दोस्तों तीन सालों में जब से रिलायंस ने इसको ख़रीदा है दोस्तों 2020 के आसपास रिलायंस ने इसको N C L C, N C L T से ख़रीदा था, उसके बाद से इसमें कंपनी की जो सेल्स है उसमें ज़रूर थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट हुई है, लेकिन ऑपरेशनल बेसिस पे अभी भी दोस्तों इतनी जो इम्प्रूवमेंट है वो नहीं हो पाई है। बात करें दोस्तों कंपनी की बैलेंस शीट की, तो जैसे कंपनी में पहले अगर रिजर्व्स की बात करें तो 2028 में वही माइनस में चले गए थे रिजर्व्स, जिसकी वजह से हमारी जो बुक वैल्यू है वो कम निकल के आ रही है। और दोस्तों अभी भी रिजर्व्स माइनस में चल रहे हैं। बोरोइंग्स की बात करें तो दोस्तों जो बोरोइंग्स पहले चल रही थी, बोरोइंग्स अभी भी उतनी चल रही है। कहीं ना कहीं जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है और जेएम फाइनेंशियल जिन्होंने मिलकर Alok Industries को ख़रीदा था, अभी तक वो कंपनी का कर्ज इतना कुछ कम नहीं कर पाए हैं।
बोरोइंग्स के कंपैरिजन में देखें तो कंपनी के पास दोस्तों ना ही कोई फिक्स्ड एसेट्स है, ना कुछ और इन्वेस्टमेंट्स है, तो इसलिए कंपनी के रिजर्व इतने माइनस में है। मतलब कहे तो दोस्तों अभी बैलेंस शीट बहुत खाली खाली से, बहुत ही ज़्यादा वीक बैलेंस शीट है कंपनी की और यहाँ से बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है कंपनी के बैलेंस शीट में। यहाँ से कर्ज कम करने की ज़रूरत है और दोस्तों इन रिजर्व्स को माइनस से प्लस में लाने की ज़रूरत है। बात करें दोस्तों की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है Alok Industries की वो कैसी है, तो प्रमोटर्स करीब करीब 75 परसेंट शेयर ओन करते हैं, जिसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज़ 40 परसेंट ओन करता है और जैसे मैंने बताया था जेएम फाइनेंशियल 34.99 परसेंट ओन करता है, यानी 35 परसेंट। दोस्तों इन दोनों ने मिलके ही Alok Industries खरीदी थी और सितंबर 2020 के आसपास इनके पास पूरा जो कंट्रोल है कंपनी का वो आया था। यानी अभी पूरे तीन साल भी नहीं हुए हैं इस कंपनी को इन दोनों के हाथ आए हुए, लेकिन फिर भी दोस्तों अभी भी इतनी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आई है, क्योंकि ढाई साल में भी काफ़ी हमने देखा है कि टर्न अराउंड जो नए मैनेजमेंट आते हैं वो काफ़ी बड़े बड़े टर्न अराउंड कर लेते हैं, लेकिन अभी तक इसमें इनके फाइनेंशियल्स में जो बैलेंस शीट है उसमें कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आई है। हाँ दोस्तों, जो पॉजिटिव चीज़ रही है जब से रिलायंस और जेएम फाइनेंशियल ने ख़रीदा है वो ये है कि कंपनी की जो दोस्तों यूटिलाइजेशन चल रही थी, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन यूटिलाइजेशन वो करीब करीब थर्टी परसेंट के आसपास चल रही थी, जिस जो बहुत ही कम यूटिलाइजेशन थी। कंपनी के इतने सारे प्लांट्स हैं, करीब दस के आसपास कंपनी के प्लांट्स हैं और जिसमें थर्टी परसेंट ही काम हो पा रहा था। लेकिन दोस्तों जब से रिलायंस और जेएम फाइनेंशियल ने ख़रीदा है, अब जो कंपनी की यूटिलाइजेशन है वो करीब करीब सेवेंटी परसेंट के आसपास पहुंच गई है। यही एक रीज़न है दोस्तों कि जो कंपनी की पहले सेल्स आ रही थी बहुत कम, 500-700 करोड़ रुपए के आसपास की, अब वो कंपनी की सेल्स डेढ़ हज़ार से सत्रह सौ, अट्ठारह सौ करोड़ रुपए के आसपास की सेल्स आ रही है, क्योंकि कंपनी जो यूटिलाइजेशन है, कैपेसिटी वो अच्छी तरह यूज़ की जा रही है। और यहाँ से भी, भी अभी स्कोप है कि कंपनी अपनी यूटिलाइजेशन और बढ़ाए, अगर कंपनी के पास अच्छी खासी डिमांड टेक्सटाइल सेक्टर में आते हुए दिखे तो, क्योंकि कंपनी एक टेक्सटाइल कंपनी है। बात करें दोस्तों एक और चीज़ की कि अगर कंपनी की इतने फाइनेंशियल वीक है, कंपनी हर क्वार्टरली लॉस दिखा रही है, बैलेंस शीट में कंपनी कुछ है ही नहीं, जो रिजर्व्स है वो इतने बड़े बड़ी अमाउंट में नेगेटिव में पड़े हुए हैं और कंपनी के पास एसेट्स में कुछ है नहीं, तो क्या एक Alok Industries में बहुत बड़ा रिस्क है अगर आप शेयर ओन करते हैं या शेयर खरीदते हैं? तो दोस्तों देखिए, अगर बैलेंस शीट के हिसाब से देखें तो कंपनी में रिस्क तो बहुत बड़ा है, लेकिन दोस्तों जो बहुत बड़ी पॉजिटिव चीज़ वो है वो यही है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ इसको ओन करता है। अगर जेएम फाइनेंशियल ओन करता तो भी दोस्तों हो सकता है कि इन्वेस्टर्स को इतना भरोसा नहीं आता, लेकिन दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ओन करता है Alok Industries को, और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ एक बहुत ही बड़ी कंपनी है, इन्होंने कुछ ही सालों में जियो को इतना छोटे लेवल से इतना बड़ा कंपनी बना दिया और उनके पास अच्छा खासा पैसा अमाउंट में पड़ा हुआ है। और दोस्तों Alok Industries को जो रॉ मटेरियल की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है रिलायंस की जो पेट्रोकेमिकल बिजनेस है उसमें काफ़ी सारी चीज़ें वो प्रोड्यूस हो जाती है, इसलिए Alok Industries को ऐसा नहीं है किसी और सप्लायर्स के पास जाना पड़े, वो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के पेट्रोकेमिकल बिजनेस का ही एक सब जो वो है क्लाइंट वो बन जाता है। इसलिए इनको जो रॉ मटेरियल है उनमें कोई ऐसी नहीं है कि सप्लाई में दिक्कत देखने को मिले। यानी दोस्तों प्रमोटर की बैकिंग एक अच्छा खासा सपोर्ट है Alok Industries के लिए। अब दोस्तों बात करें कंपनी के चार्ट्स की, चार्ट्स में क्या दिखता है, यहाँ से कितना स्टॉक में पोटेंशियल है। तो दोस्तों जब प्लान आया था कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ और जेएम फाइनेंशियल अब Alok Industries को खरीदने वाले हैं, तो उसके बाद हमें स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन उसके बाद स्टॉक ठंडा पड़ गया और फिलहाल बीस तीस रुपये चलता रहता था। और दोस्तों मार्च 2023 के आसपास आके स्टॉक बारह ग्यारह रुपये ही आ गया था। अब दोस्तों वहाँ से थोड़ी बहुत हमें तेज़ी वापस देखने को मिल रही है, क्योंकि पूरी स्टॉक मार्केट में भी एक अच्छी खासी तेज़ी आ रही है और पेनी स्टॉक्स में भी काफ़ी अच्छी बाइंग देखने को मिल रही है। तो वो कुछ रीज़न हो सकते हैं जिनकी वजह से Alok Industries में हमें एक अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल रही हो। अब बस दोस्तों बात करें कि फंडामेंटली यहाँ से कितना पोटेंशियल दिखता है स्टॉक में, तो जो कंपनी की बुक वैल्यू है वो फ़िलहाल नेगेटिव में है, तो उसको हम कोई भी उससे एनालिसिस नहीं कर सकते। कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी कुछ नहीं है दोस्तों, कंपनी लॉस मेकिंग है, तो वहाँ से भी हम कुछ आइडिया नहीं ले सकते कि कुछ वैल्यूएशन कर सके कंपनी कहाँ कितना ऊपर जा सकती है। जो हमारे पास चीज़ है सिर्फ वो ये है कि कंपनी की जो सेल्स है, और वो सेल्स है पंद्रह सौ करोड़ रुपए के आसपास की, जो कि क्वार्टरली है। और उसके बेस पे जो हमने देखा था दोस्तों, कंपनी जो प्राइस टू सेल्स रेशियो वो वन से वन पॉइंट फाइव के बीच में आ रहा है। वन से वन पॉइंट फाइव एक ठीक ठाक रेशियो है, ज़्यादा महंगा भी नहीं है और ना ही दोस्तों ज़्यादा सस्ता कहेंगे। तो कंपनी के फंडामेंटल्स के हिसाब से मुझे यहाँ से ऐसा कोई भी टारगेट नहीं दिखता है जो कि हम लेके चल सके। ज़रूरत है कि यहाँ पे कंपनी एक फाइनेंशियली एक अच्छी खासी प्रोग्रेस कर सके, कंपनी के जो रिजर्व्स है वो नेगेटिव में जो है वो कम हो और किसी तरह पॉजिटिव में लाया जाए। ये कंपनी की दोस्तों जो प्रॉफिटेबिलिटी है, जो लॉस मेकिंग कंपनी चल रही है उसको प्रॉफिट मेकिंग बनाया जाए। फिलहाल टेक्निकली देखें दोस्तों कि क्या लेवल्स हो सकते हैं जहाँ तक आलो, Alok Industries जा सकता है। तो अगर यहाँ से तेज़ी बढ़ती रहती है तो दोस्तों जो पहला लेवल रहेगा जहाँ स्टॉक जा सकता है वो है बीस रुपये का। बीस रुपये का टारगेट आप लेके चल सकते हैं। अगर स्टॉक यहाँ तक आता है तो आप थोड़ी बहुत शेयर दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं और थोड़ी बहुत एग्जिट ले सकते हैं। अगर बीस रुपये आ जाता है स्टॉक और उसके ऊपर टिक जाता है तो एक ही अच्छा खासा ब्रेकआउट होगा और दोस्तों फिर हो सकता है कि उसके ऊपर हमें और तेज़ी देखने को मिले, लेकिन फ़िलहाल एक बीस रुपये का रेजिस्टेंस लेवल होने वाला है जहाँ पे चाहे तो आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। और पंद्रह रुपये का दोस्तों एक ऐसा लेवल रहेगा जहाँ पे स्टॉक हो सकता है कि थोड़ा बहुत सपोर्ट देखे। ये दोस्तों एक साइकोलॉजिकल लेवल कह सकते हैं। और फिलहाल दोस्तों कोई और अपडेट आता है तो उसके बारे में हम अगली वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। धन्यवाद।